नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका फिर से एक नई वीडियो में। दोस्तों, शबनम की सारी इच्छाएं लगभग पूरी हो चुकी है। वो जैसा जैसा चाहती है अपने बेटे को लेकर के वो सब कुछ हो चुका है, लेकिन एक इच्छा अधूरी है जिसे केवल पवन जल्लाद ही पूरा कर सकता है। वो कौन सी इच्छा है वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ, तो ये वीडियो पूरा ज़रूर देखना। दोस्तों बता दूँ आपको कि शबनम अभी फ़िलहाल जेल में है और जेल में, जेल के अंदर से ही वो सब कुछ कर रही है। कहने का मतलब है कि जेल के अंदर से ही वो अपने काम कर रही है, अपने बाहर का काम जो भी कर सकती है वो कर रही है, बातचीत कर रही है लोगों से। और जिस तरह से वो जेल में जितनी जल्दी वो जेल में घुल जाती है, लोगों को अपने तरफ खींच लेती है, तो ये एक उसका बहुत बड़ा हथियार है शबनम का। और शबनम इसी के वजह से वो जेल में है और वो अपने आप को महफूज मानती है जेल में, और वो चाहती है कि उसे फांसी नहीं दिया जाए। वो चाहती है कि उसे मतलब अगर हो सके तो उम्र कैद ही दिया जाए, फांसी की सज़ा नहीं दिया जाए, क्योंकि उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि वो जेल में है या जेल से बाहर है, क्योंकि उसका पूरा परिवार ख़त्म हो चुका है, बस एक बचा हुआ है, वो है उसका बेटा। अब उसके लिए वो जीना चाहती है। ये एक हुआ कारण। दूसरा कारण बता दूँ आपको कि पवन जल्लाद ही क्यों बचा, उसकी आखिरी इच्छा पूरा कर सकता है, क्योंकि कह सकते हैं कि शबनम ने जो आखिरी बयान दिया, आखिरी कहने का मतलब इससे पहले जो बयान दिया उसमें कहा गया कि पवन जल्लाद मुझे बचा सकता है, पवन जल्लाद ही है जो उसको फांसी के फंदे से बचा सकता है। कैसे, मैं बता दूं आपको कि भारत में अभी जल्लादों की संख्या ना के बराबर है। ना के बराबर कहने का मतलब है बस एक ही एक्सपीरियंस वाला जल्लाद है, वो है पवन जल्लाद। अगर पवन जल्लाद अगर समझ लीजिए अगर वो फांसी नहीं देता, अगर वो बीमार हो जाता है तो फिर शबनम को फांसी नहीं पड़ेगी। शबनम को फांसी में फिर से डिले हो जाएगा कि जब तक कि एक नया जल्लाद को ढूंढा ना जाए, कोई एक्सपीरियंस वाला जल्लाद को ना ढूंढा जाए जो कि एक या दो फांसी दे चुका हो, ऐसा जल्लाद को ढूंढना पड़ेगा। तो एक बहुत बड़ा कारण है पवन जल्लाद के ऊपर डिपेंड करता है फांसी। अभी भारत में जितने भी फांसी होंगी वो सबसे अहम पवन जल्लाद के ऊपर ही डिपेंड करता है, क्योंकि अगर वो किसी कारणवश अगर बीमार पड़ जाता है या कोरोना पॉजिटिव हो जाता है या कुछ भी हो जाता है तो इसका इफेक्ट डायरेक्ट फांसी पे पड़ता है। तो देखते हैं फिलहाल क्या अपडेट आती है आगे, सामने वाला क्या जो ऐसा कि समझ रही है शबनम कि उसकी जो आखिरी इच्छा है, जो उसको फांसी ना मिले, उसको उम्र कैद में बदल दिया जाए, वो अपने बेटे से के साथ जीना चाहती है। तो इस तरह से कुछ इच्छाएं हैं, उसकी आखिरी इच्छा क्या वो पूरा होता है या नहीं होता है, ये आपको तो आने वाला समय ही पता चलेगा कि क्या होता है। जो भी होगा पूरी जानकारी आपको हमारे वीडियो के माध्यम से मिलती रहेगी। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन की घंटी बजा लें, और ताकि आपको सबसे पहले हमारे चैनल पे जो भी न्यूज़ अपलोड होता है, जो भी शबनम से रिलेटेड अपलोड होता है, वो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नई अपडेट के साथ। तब तक के लिए आप खुश रहिए, सुरक्षित रहिए। जय हिंद।